Hello dear students, so welcome to my channel Academy Villa. I am Ashutosh and let's begin today's class. So आज की जो वीडियो है उसमें हम Class-12 की जो इंग्लिश की बुक है उसके Chapter-4 जिसका नाम है i have a dream को पढ़ेंगे और जानेंगे इस बढ़िया से स्पीच के बारे में, क्योंकि ये जो स्पीच है उसको दिया था Martin Luther King Jr ने। तो पहले हम मार्टिन लूथर किंग के बारे में थोड़ा जानेंगे, उसके बाद से इसके उन्होंने जो स्पीच दी थी, उनका जो ड्रीम था, नाम से ही पता चल रहा है इस चैप्टर के बारे में कि i have a dream, जैसे कि इन, इनका एक सपना था, जो सपना था उन्होंने कहाँ पर बोला, कैसे बोला, वो बोलना क्या चाहते थे, इन सारी चीज़ों के बारे में हम इस चैप्टर में जानेंगे। और एक चैप्टर इनका एक स्पीच है, तो बिना देरी किए हुए इस स्पीच को देखते हैं और उससे पहले हम थोड़ा मार्टिन लूथर किंग के बारे में जान लेते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लास्ट तक बने रहिएगा। I hope कि ये वीडियो थोड़ी लंबी भी हो सकती है, लेकिन आप लास्ट तक देखेंगे तो आपको चैप्टर ढंग से समझ आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर है कि Martin Luther King Jr, जिनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ और उन्नीस सौ अड़सठ में इनको मार दिया गया था गोली से, क्योंकि मैंने ये पहले पढ़ रखा है, यहाँ पे लिखा है असैसिनेटेड, यानी कि इनको मार दिया गया था, राइट। जैसे गांधी जी को गोली मार दी गई थी, ये भी बहुत अच्छे इंसान थे, गांधी जी को फॉलो करते थे। अभी सब कुछ जानोगे आप इस इनके बारे में। तो लिख रहा है he was a Baptist minister by training. पहले तो मैं ज़्यादा ब्रीफ नहीं दूंगा, लेकिन हल्का फुल्का बता देता हूँ आपको कि बैप्टिस्ट मिनिस्टर का मतलब क्या होता है। जैसे कि क्रिश्चियन लोगों में दो टाइप की आ, आ, क्या कहते हैं, कास्टिज्म बना रखा है, एक तरीके से कह सकते हो कि कुछ लोग बैप्टिस्ट होते हैं, कुछ लोग कैथोलिक होते हैं। तो मैं उतना डिटेल में नहीं बताऊंगा, बस हाँ ये बता रहा हूँ कि वो बाय ट्रेनिंग, यानी कि एक वहाँ का जो संत होता है उनके टाइप का प्रिस्ट है ना क्रिश्चियन लोगों में, तो उसमें बैप्टिस्ट मिनिस्टर की ट्रेनिंग दी जाती है कि हाँ चर्च में, गिरजाघरों में वो होते हैं। तो वो by training he was a Baptist minister. ठीक है जी, एक चीज़ तो इनके बारे में ये पता चल गई। दूसरी चीज़ है कि he became a civil right activist early in his career, यानी कि अपने कैरियर के दौरान, है ना, बहुत अर्ली एज में ही वह एक सिविल राइट के एक्टिविस्ट बन गए। यानी कि तो सिविल राइट का मतलब जो होता है वो होता है नागरिक का अधिकार। उनके नागरिक अधिकारों के लिए जो कार्यकर्ता होते हैं ना, एक्टिविस्ट, वो बन के वो अर्ली एज में ही, अपने अर्ली करियर में ही, साथ ही साथ leading the Montgomery bus boycott and helping to found the Southern Christian Leadership Conference. देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है, पहले तो दो चीज़ें मैंने बता दी, बैप्टिस्ट मिनिस्टर बाय ट्रेनिंग हुए, फिर इसके बाद से अपने अर्ली कैरियर में ही उन्होंने सिविल राइट के एक्टिविस्ट बन गए वो। साथ ही साथ मॉन्टगोमरी बस बायकॉट, इसके बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। मैं जल्दी से इसको बाइंड अप करता हूँ। मॉन्टगोमरी एक जगह का नाम था, है ना, अमेरिका में, और वहाँ पे एक बस का बस का एक एक्सीडेंट हुआ था। एक्सीडेंट इन द सेंस कि ये मत समझना गाड़ी भिड़ गई थी, नहीं। एक किस्सा है इसके रिलेटेड कि बॉयकॉट का मतलब बता दो, बॉयकॉट मतलब होता है बहिष्कार करना, राइट। तो मॉन्टगोमरी में बस में आ, कुछ सीन हुआ था, वो मैं आपको बता रहा हूँ कि वहाँ पे ना डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा था, भेदभाव, है ना। तो जातीय जैसे गोरे और काले लोगों में भेदभाव किया जाता था। तो बस में कुछ ऐसा सिस्टम था कि आधे लोगों को गोरे लोग बैठेंगे, आधे लोग काले लोग बैठेंगे, सांवले लोग बैठेंगे। तो जैसे ही अगर उससे ज़्यादा लोग आते हैं, है ना, और उसमें अगर कोई गोरा व्यक्ति चढ़ता है तो उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, एक काले व्यक्ति को उठा दिया जाएगा। तो ऐसे करके कुछ सिस्टम था। तो वहाँ पर उस एक बस में वो ट्रैवल कर रहे थे जिस समय की ये बात है, है ना। और उस समय क्या हुआ कि एक लेडीज़ बस में, एक गोरा व्यक्ति बस में चढ़ा, तो उसको सीट देने के लिए एक व्यक्ति को, काले व्यक्ति को उठाया जा रहा था, है ना। तो इसी का उस जो काला व्यक्ति था उसने बहिष्कार कर दिया, राइट। तो इसी वजह से इसका बॉयकॉट का नाम दे दिया गया मॉन्टगोमरी बस बॉयकॉट। और इसको वो लीड कर रहे थे क्योंकि इससे वो बहुत ही हताहत हुए, उस बस में ये भी थे, तो उन्होंने इसको लीड किया क्योंकि ये बहिष्कार के रूप में उन्होंने आगे चढ़ कर आए, लीड किया उन्होंने, तो इसलिए लिख रहा है leading the Montgomery bus boycott, ठीक है। आगे है and helping to found the Southern Christian Leadership Conference, और उन्होंने साउदर्न क्रिश्चियन लीडरशिप कॉन्फ्रेंस को मतलब उसका संगठन भी किया, उसको नेतृत्व भी किया, ठीक है। आगे देखिए, इन्फ्लुएंस बाय गांधी जी, मैंने पहले ही बोला था वो गांधी जी से बहुत प्रभावित थे, इन्फ्लुएंस थे। His philosophy of non violent resistance brought him world wide attention. जो उनकी फिलॉसफी थी ना, गांधी जी की भी यही फिलॉसफी थी ना कि आप अहिंसा का, अहिंसा के खिलाफ थे वो, तो वही फिलॉसफी इन्होंने भी अपनाई और इसी वजह से ये भी वर्ल्ड वाइड इनको अटेंशन मिला, यानी कि लोग इसको उनको जान पाए, है ना। इन 1964, 1964 में क्या हुआ, King became the youngest person to receive the Nobel Prize for his effort, अपने प्रयासों के लिए, ताकि वो end segregation and racial discrimination, देश में जो सेग्रीगेशन मतलब, सेग्रीगेशन मतलब होता है छांटना, है ना, अलग अलग कर दिया जाता है लोगों को, तो वो उस सेग्रीगेशन को छांट एंड करने के लिए और साथ ही साथ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, है ना, रेशियल यानी कि जातीय आधार पे जो भेदभाव किया जाता है उसको रोकने के लिए उन्होंने जो प्रयास किए थे ना, उसके वजह से उन्हें बहुत ही आ, कम एज में उनको नोबेल प्राइज़ से नवाजा गया और इसलिए वो यंगेस्ट पर्सन हो गए जिसको नोबेल प्राइज़ दिया गया उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। और उन्होंने ये कैसे एंड किया था, ये भेदभाव जो था कैसे ख़त्म किया था, तो through civil disobedience and other non violent ways. उन्होंने बहुत सारे तरीके अपनाए थे, जैसे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन टाइप का कुछ था, और अहिंसा का तरीकों का, अहिंसा का तरीकों का इस्तेमाल नहीं किया था, है ना, नॉन वायलेंट।
तो ऐसी कुछ चीज़ों से उन्होंने रेशियल डिस्क्रिमिनेशन और सेग्रीगेशन को एंड किया था, जिस वजह से उन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया। आगे देखते हैं, King was assassinated on April 4, 1968 in Memphis, Tennessee. ये जगह का नाम है। तो 1968 4 अप्रैल का दिन था और उन्हें गोली मार दी गई, है ना, उनकी हत्या कर दी गई। किंग, किंग यानी यही मार्टिन लूथर किंग को बात की जा रही है। आगे है किंग्स इंपॉर्टेंट वर्क इंक्लूड, ये सारे नाम हैं, मतलब उनके जो uh, महत्वपूर्ण उनके कार्य जो हैं उनमें शामिल है क्या क्या चीज़, strength to love, stride towards freedom, the Montgomery story, why we can't wait and where do we go from here, chaos और community, I have a dream जो कि अभी हम पढ़ रहे हैं, is a speech he delivered on the steps of the Lincoln Memorial in Washington DC on August 28, 1963. 1963 28 अगस्त का दिन था और उसी दिन इन्होंने जो मेमोरियल, लिंकन मेमोरियल हॉल जो था वॉशिंगटन डीसी में, उनकी सीढ़ियों पर, स्टेप्स मतलब सीढ़ियों पर ये स्पीच उन्होंने दी थी। ठीक है, आगे है कि here he speaks about his dream of seeing Alabama as a developed state. Alabama वहाँ का एक स्टेट था, तो उन, उन्होंने इस स्पीच में ये दर्शाया था, जाहिर किया था कि उनकी जो, आ, उनका जो सपना है ताकि वो अलबामा को एक डेवलप स्टेट देख पाएँ, है ना, साथ ही साथ free of racial distinction between the whites and the blacks. Whites and blacks के बीच में जो जातीय डिस्टिंक्शन है, भेदभाव है, उसको वो उस चीज़ को उस स्टेट से वो फ्री कर सके, है ना, फ्री ऑफ। तो ये सारे सपनों के लेकर बातें की थी उन्होंने कि मेरे, मेरा ये सपना है इन नाइनटीन सिक्सटी थ्री, है ना। This speech had the huge impact in raising public consciousness for civil rights movement and in establishing King as one of the greatest orators in American history. तो ये जो स्पीच उन्होंने दी थी ना, उसका बहुत ही बृहद पैमाने पर ह्यूज इम्पैक्ट पड़ा, प्रभाव पड़ा, है ना। इन मतलब किस चीज़ पे प्रभाव पड़ा, लोगों पे ऐसा प्रभाव पड़ा जिस वजह से पब्लिक कॉन्शियसनेस, लोगों के बीच में जागरूकता पैदा हुई फॉर सिविल राइट्स, जो नागरिक अधिकार होते हैं, मूवमेंट मतलब ऐसा था कि लोगों के बीच में ये जान गए कि हमारा नागरिक का अधिकार क्या है, उसके रिगार्डिंग एक आंदोलन छिड़ी, उसके लिए लोग जागरूक हो पाएँ, है ना। एंड इन एस्टैब्लिशिंग किंग, और साथ ही साथ इस स्पीच का ऐसा प्रभाव हुआ कि किंग जो था ना, वह अमेरिकन हिस्ट्री का बहुत बड़ा वक्ता बन गया, राइट। तो इस तरीके से हम Martin Luther King Jr के बारे में कुछ जान पाएँ। अब हम आते हैं अपने इस स्पीच पे। तो देखिए लिखा है पहले स्टेंजा में, i have a dream, यानी कि मेरा एक सपना है।
फाइव स्कोर्स, है ना, फाइव स्कोर ईयर्स एगो। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा स्कोर। स्कोर का मतलब होता है ट्वेंटी ईयर्स, यानी कि एक स्कोर में ट्वेंटी ईयर्स होता है और एक फाइव स्कोर यहाँ पर है, यानी कि इसको हम कंसीडर करेंगे फाइव इंटू ट्वेंटी ईयर्स, यानी कि हंड्रेड ईयर्स। यानी कि बात की जा रही है एक सौ साल पहले। अब ये ध्यान दीजिएगा, ये सारी लाइनें जो हैं ये कौन बोल रहा है, ये एक स्पीच है। सो हमारे Martin Luther King Jr ये सारी चीज़ें बोल रहे हैं। तो वो बोलते हैं कि एक सौ साल पहले a great American in whose symbolic shadow, है ना, we stand, signed the emancipation proclamation. अब देखिए कुछ वर्ड्स हैं वो बता देता हूँ। इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन का मतलब होता है, इमेंसिपेशन का मतलब होता है स्वतंत्रता और प्रोक्लेमेशन का मतलब होता है घोषणा पत्र। तो एक सौ साल पहले, है ना, यानी सौ वर्ष पूर्व एक महान अमेरिकी ने, तो जिनकी छत्र छाया में हम खड़े हैं आज, है ना, उन्होंने क्या किया था, एक मुक्ति, है ना, आज़ादी की घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। ठीक है जी। This momentous decree came as a great beacon light of hope to millions of Negro slaves who had been seared in the flames of withering injustice. देखिए क्या कहना चाह रहा है। मोमेंटस का मतलब होता है अति महत्वपूर्ण, यानी बहुत इंपॉर्टेंट। डिक्री का मतलब होता है आदेश। तो ये जो इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन हमने जो बात करी, यानी कि जो बहुत ही स्वतंत्रता का जो घोषणा पत्र साइन हुआ था, उसको हम बोल रहे हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट आदेश, है ना। तो ये जो महत्वपूर्ण आदेश लिया गया, दिया गया एक तरीका, वो एक लाइट ऑफ होप, है ना, आशा की किरण के रूप में आया, है ना, किसके लिए? To millions of Negro slaves, लाखों निग्रो जो स्लेव्स थे, है ना, जो गुलाम थे, उनके लिए ये बहुत अच्छे आशा की किरण थी। Who had been seared in the flames of withering injustice. ये किसके लिए बोला जा रहा है? सियर्ड का मतलब होता है मतलब झुलसना, है ना। तो ये निग्रो स्लेव्स के बारे में बोला जा रहा है कि वो जो निग्रो थे, मतलब निग्रो लोग हैं, वो एकदम से विदरिंग, विदरिंग का मतलब होता है मुरझा देने वाला जो इनजस्टिस है, उनके साथ अन्याय जो हुआ है उसकी आग में वो झुलस चुके थे। उन लोगों के लिए ये एक तरीके से लाइट ऑफ होप थी, है ना, उनके लिए एक आशा की किरण थी इस चीज़ का। ये जो घोषणा पत्र साइन हुआ था वो, है ना। It came as a joyous day break to end the long night of captivity, यानी कि ये जो फिर से इसी की बात की जा रही है, ये जो आशा की किरण आई थी इन लोगों के लिए, उनके लिए एक जॉयस डे था, है ना, यानी कि एक आनंदमय दिन था उनके लिए, टू एंड, ताकि अंत हो सके किस चीज़ का, जो लंबे समय से, है ना, जो दासता की वो परेशानी झेल रहे हैं, यानी जो उनको स्लेवरी वाला कंडीशन वो फेस कर रहे हैं उसका अंत होने वाला है, एक तरीके से उनको ऐसे होप हुआ। चलिए सेकंड पैराग्राफ है, बट 100 ईयर्स लेटर, है ना, we must face the tragic fact that the Negro is still not free. वो कहते हैं कि एक साल बाद भी, है ना, कहते हैं लेकिन एक सौ साल बाद भी we must face the tragic fact, मतलब हम अभी भी, है ना, उस दुखद सत्य का सामना करना पड़ रहा है that the Negro is still not free. यही सच्चाई है कि निग्रो अभी भी स्वतंत्र नहीं है, इसी चीज़ का सामना करना पड़ रहा है, यही हमारा तथ्य है, हमारा फैक्ट है। ठीक है, आगे देखिए क्या होता है। फिर बोलते हैं 100 ईयर्स लेटर, मतलब 100 साल हो जाने के बावजूद भी the life of the Negro is still sadly crippled, मतलब अभी भी, है ना, अभी तक, स्टिल मतलब अभी भी, सैडली क्रिपल्ड यानी कि बहुत उदासी भरे मन से बोला जा रहा है कि वह एक विकलांग के रूप में घसीटा जा रहा है। क्या ये निग्रो की लाइफ जो है, है ना, by the manacles of segregation, manacles मतलब, अ, हथकड़ियाँ, जो हथकड़ियाँ लगी हैं सेग्रीगेशन का, मैंने पहले ही बताया सेग्रीगेशन का मतलब होता है, अ, जाति के हिसाब से उनको अलग-अलग बांट देना, तो सेग्रीगेट करना यानी छांटना, है ना। तो ये जो हथकड़ियाँ लगी हैं एंड चेन्स ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, जो भेदभाव का चेन अभी तक चला आ रहा है, उससे हमें अभी तक निजात नहीं मिली है हम निग्रो को, है ना। 100 years later the Negro lives, है ना, the Negro lives on a lonely island, मतलब बोल रहे हैं, मतलब देखिए ये सारी लाइंस यही दिखा रही है कि वो कितने परेशान हैं लोग, निग्रो लोग, है ना, और उसी चीज़ों को ये यहाँ पर मतलब बयां कर रहे हैं। तो उसी संदर्भ में वो बोलते हैं कि जो लाइव है, सॉरी, जो, अ, ये आपके निग्रो लोग हैं, वो एक ऐसा लगता है कि मानो कि लोनली आइलैंड पे, किसके आइलैंड पे, गरीबी के एक, अ, टापू पे हम अकेले रह रहे हैं, in the midst of a vast ocean of material prosperity. Material prosperity का मतलब होता है एक तरीके से आप कह सकते हैं जो समृद्धि है, मतलब समृद्ध देश है यहाँ पे, भौतिक समृद्ध। मटेरियल प्रॉस्पेरिटी मतलब एक तरीके से जो अमेरिका है वो बहुत ही इस चीज़ में समृद्ध है, है ना, और सारी चीज़ों में बहुत फिजिकली वहाँ पे लोग बहुत एडवांस हैं। तो ऐसे एडवांस जगह पे ये लोग अभी भी गरीब, गरीबी का सामना कर रहे हैं। इतने बड़े महासागर में, मटेरियल प्रॉस्पेरिटी के इतने बड़े महासागर में, उनके बीच में वो एक ऐसा लगता है मानो कि वो एक टापू पर रह रहे हैं जहाँ गरीबी ही गरीबी है। तो ऐसा ही वो बयां कर रहे हैं। आगे एक वो फिर से बोलते हैं, 100 years later the Negro is still languishing in the corners of American society and find himself an exile in his own land. Languishing का मतलब होता है कि दुख में दिन काटना या फिर तड़पना। तो 100 साल के बाद भी जो निग्रो हैं अभी तक तड़प रहे हैं, दुख में दिन काट रहे हैं। कहाँ पर? अमेरिका की सोसाइटी में एक कोने में दुबके हुए हम ऐसा लग रहा है कि अपने आ, मतलब दुख के दिन काट रहे हैं और हम ऐसा लगता है कि हम कोने में हम अपने दुख के दिन काट रहे हैं। आगे है, so we have come here today to dramatise an appalling condition. इसलिए आज हम यहाँ आए हैं ताकि, अपॉलिंग का मतलब होता है क्या होता है? भयंकर दुर्दशा। हमारी जो ये भयंकर दुर्दशा हो रखी है, इस परिस्थिति को ड्रामेटाइज यानी कि ना, नाटकीय रूप देने के लिए एक तरीके से आए हैं, उसको यहाँ पे प्रदर्शित कर रहे हैं। हमारी जो दुर्दशा है उसको हम व्यक्त कर रहे हैं। अगले थर्ड पैराग्राफ में आते हैं और देखते हैं क्या लिखा है इन्होंने, क्या बोला है इन्होंने स्पीच में। कहते हैं इट इज़ ऑब्वियस टुडे, ये स्वाभाविक सी बात है, today that America has defaulted on this promissory note in so far as her citizen of colour are concerned. मतलब ये स्वाभाविक रूप से स्पष्ट है, मैंने ये स्पष्ट है आज के डेट में कि अमेरिका ने जो प्रॉमिस किया था पहले, है ना, उसने जो प्रॉमिसरी नोट यानी कि जो प्रॉमिस किया था हमसे, जो वादे किए थे, उस पर वो खरा नहीं उतरा है, है ना, उसमें वो डिफ़ॉल्टेड है यानी चूक गया उसमें, है ना। In so far as her citizen, ऐसा क्यों कह रही हैं? क्योंकि उनके जो नागरिक, क्योंकि हम भी तो निग्रो लोग जो हैं, हम लोग भी हम उसके देश के निवासी हैं ना, हम नागरिक हैं ना, तो as her citizen of colours are concern, मतलब जहाँ तक बात है यहाँ के देश के जो नागरिक हैं उनके कलर्स की जो बात है, उसका संदर्भ में, उसके संदर्भ में जो अमेरिका है वह चूक गया है उसने जो वादे किए थे, ठीक है। Instead of honouring this sacred obligation, America has given the Negro people a bad cheque which has come back marked insufficient funds. देखिए यहाँ पे एक तरीके से ना चीज़ों को वो मानवीकरण करके बात कर रहे हैं, है ना, स्पीच पे बोल रहे हैं, जैसे कि इन्होंने चेक का सहारा लिया है और बैंक का सहारा लिया है। नोटिस कीजिएगा आप वो क्या कहना चाहते हैं, मैं बताने की पूरी कोशिश करता हूँ। वो कहते हैं इंस्टेड ऑफ ऑनरिंग मतलब मान सम्मान, मतलब इंस्टेड मतलब के बदले में, मतलब हमें मान सम्मान देने की बजाय, है ना, दिस सेक्रेड ऑब्लिगेशन, है ना, ऑनरिंग दिस सेक्रेड ऑब्लिगेशन, जो ये आ, कह सकते हैं ऑब्लिगेशन का मतलब होता है आप पे आरोप प्रत्यारोप, जो ये सेक्रेड ऑब्लिगेशन लगा रहे हैं हम पे, उसका ऑनरिंग देने के बजाय, मतलब कि आ, आप कह सकते हैं कि अपने पवित्र जो उत्तरदायित्व था अमेरिका का, उसको पूरा करने के बजाय अमेरिका जो क्या है, अमेरिका जो है वो क्या कर रहा है, has given the Negro people a bad cheque. उसने क्या किया है, निग्रो लोगों को झूठे चेक दिया है, है ना, which has come back marked insufficient, और ऐसा चेक दिया है जो कि ऐसा दिखा रहा है उसमें अपर्याप्त धन है, है ना, और इसी वजह से वो लोग लौट आए।
ठीक है, मतलब उन्होंने बैंक चेक का सहारा देकर बताना चाह रहे हैं कि ऐसा कुछ वादा किया था जिसको वो निभा नहीं पाएँ और ऐसा दे रहे हैं चेक जो कि उसको हम कैश नहीं करा सकते, है ना। बैंक जो है दिवालिया हो रखा है, बैंकरप्ट है। आगे देखिए बैंकरप्ट की बात की गई है। But but we refuse to believe that, लेकिन हम इस बात से सरासर आ, मतलब इसको सिरे से खारिज करते हैं, है ना। But we refuse to believe that the bank of justice is bankrupt. हम ये नहीं विश्वास कर सकते हैं जो न्याय का बैंक है ना, है ना, जो न्याय का बैंक है वो दिवालिया हो चुका है, हम इस बात पे भरोसा ही नहीं करते हैं, है ना। क्योंकि ये बताना चाह रहे हैं कि हमारे लिए अभी भी होप है, आशा की किरण हम नहीं खोए हुए हैं, हमारे पास आशा की किरण है कि हमें न्याय मिलेगा, यानी कि वो इसी चीज़ पे अड़े हुए हैं। आगे वो बोलते हैं we refuse to believe, हम इस चीज़ से सिरे से खारिज करते हैं, यानी हम इस चीज़ को मना करते हैं विश्वास करने से, that there are insufficient fund in the great vaults of opportunity of the nation. मतलब हम इस बात से, इस बात पे भरोसा नहीं करते हैं कि हमारा ये जो देश है, है ना, जिसमें अपार आ, क्या कहते हैं अपॉर्चुनिटीज़ हैं, है ना, अपॉर्चुनिटी यानी कि अवसर, यानी कि अवसरों की इस महान तिजोरी वाले देश में, है ना, हम ऐसा मान ही नहीं सकते हैं कि यहाँ पे इनसफिशिएंट फंड है, यानी कि हमारी बातों को ऐसा नहीं है कि नहीं माना जाएगा। हम इस बात पे भरोसा ही नहीं कर सकते हैं कि हमारा देश जो कि न्याय का देश है वो बैंकरप्ट हो चुका है। ठीक है, so we have come to cash this cheque. जो हमें ये चेक दिया गया था, जो हमें ये घोषणा पत्र दिया गया था कि भाई यहाँ पे भेदभाव नहीं होगा, तो इसी चेक को हम कैश कराने आए हैं, है ना। मतलब हमें न्याय चाहिए। A cheque that will give us upon demand the riches of freedoms and the security of justice. मतलब एक ऐसा चेक लेकर हम आए हैं, मतलब वही घोषणा पत्र के बारे में हम बात कर रहे हैं कि ऐसा चेक लेके आए हैं जो कि हमें आज़ादी देगा, demand the riches of freedom, मतलब हमें सुख समृद्धि मिलेगी, है, हम भी आ, मतलब धनी मनी हो जाएंगे, मतलब हमें आज़ादी मिलेगी, हम भी रिचेज में गिने जाएंगे, and the security of justice, यानी कि न्याय की हमें सिक्योरिटी मिलेगी, हाँ हम भी सिक्योर हैं, है ना, हमें सिक्योर माना जाएगा जस्टिस को लेकर, हमारे न्याय हमें हमेशा मिलेगा। इस तरीके के चेक को लेकर हम आपके समक्ष आए हैं। We have also comes we have also come to this hallowed spot to remind America of the fierce urgency of now. Hallow hallowed का मतलब होता है पवित्र, स्पॉट मतलब स्थान, यानी कि हम लोग इस पवित्र स्थान पे इसलिए भी आए हैं to remind America of the fierce urgency of now. Urgency का मतलब होता है मतलब ज़रूरत, है ना, अभी जो सबसे ज़्यादा तत्काल आवश्यकता जो है, और फियर्स का मतलब होता है बहुत ही भयानक, है ना। तो आज की इस भयानक आवश्यकता को याद दिलाने के लिए भी जो अमेरिका में हो रही है, जो हमें आवश्यकता है, हमें जस्टिस की जो आवश्यकता है, इस आवश्यकता को हम आ, मतलब रिमाइंड कराने के लिए अमेरिका को आए हैं इस जगह पे, इस पावन स्थल पे। This is no time to engage in the luxury of cooling off और to take the tranquillising drug of gradualism. मतलब ऐसा वो बोलते हैं स्पीच में कि यह एक ऐसा समय नहीं है ताकि हम लग्जरी यानी कि सुख का भोग विलास करें, है ना, विलासिता में लिप्त होने के लिए हम यहाँ पे नहीं आए हैं, और ना ही हम ग्रेजुअलिज्म यानी कि ग्रेजुअल मतलब धीरे धीरे होता है, तो ग्रेजुअलिज्म की बात की जा रही है, यानी कि धीरे धीरे जो विकास हो रहा है, है ना। ट्रैंक्विलाइजिंग मतलब होता है शांत, और जो ड्रग मतलब नशा, तो जो धीरे धीरे एक तरीके से नशे के रूप में ये जो हमारा क्रमशः विकास नहीं हो रहा है, मतलब हमारी गाड़ी बहुत धीमी पड़ गई है ना, इसके लिए हम नहीं आए हैं, इसके हमें भोग नहीं करना है, इसका हमें भोग नहीं करना है। हम किस लिए आए हैं? Now is the time to rise from the dark. ये समय है ताकि हम पृथकता यानी कि गरीबी की अंधेरी, है ना, गरीबी की अंधेरी एंड डिसोलेट वैली यानी कि सुनसान वादियों से उठकर, है ना, ऑफ सेग्रीगेशन। किसकी सेग्रीगेशन मतलब क्या होता है, मैंने बताया था, जो भिन्नताएं हैं, विभिन्नताएं हैं, सेग्रीगेट के अलग अलग करने वाली जो नीति चली आ रही है अभी तक, उस चीज़ से, उसके अंधकार से उठकर टू the sunlight, है ना, to the sunlit path of racial justice, यानी कि इस चीज़ से उठकर हम जातीय न्याय के धूप भरे पथ पर चलने के लिए आए हैं। ये समय इस चीज़ का है, हमें इस अंधकार से बाहर निकलना है और इस जातीय न्याय के पथ पर हमें आना है। Now is the time to lift our nation from the quick sands of racial injustice to the solid rock of brotherhood. Brotherhood मतलब भाईचारा। वो फिर से बोलते हैं कि यह समय है ताकि हम अपने देश को, है ना, quick sands of racial injustice, यानी कि क्विक सैंड्स मतलब दलदल होता है, ये जो रेशियल इनजस्टिस हो रहा है, अन्याय का जो दलदल भरा पड़ा है, उससे बाहर निकले हमारा देश और उसे हम कहाँ लेकर आए, सॉलिड रॉक ऑफ ब्रदरहुड, है ना, सॉलिड रॉक ऑफ ब्रदरहुड यानी कि ये ठोस चट्टान जो है भाईचारे का, उस पथ पर हम इस देश को ले आए। तो ये कुछ बोला है उन्होंने। अगले पैराग्राफ में देखते हैं, फोर्थ पैराग्राफ में वो क्या कहते हैं कि it would be fatal for the nation, मतलब फैटल मतलब भयावह या फिर बहुत ही भयानक, It will be fatal for the nation, इस देश के लिए ये बहुत ही भयानक होगा। क्या कहना चाह रहे हैं वो कि to overlook the urgency of the moment and to underestimate the determination of the Negro. Overlook का मतलब होता है नज़रअंदाज कर देना, यानी कि ये जो देश जो हमारी बातों को नज़रअंदाज कर दे रहा है अभी की, यानी कि अर्जेंसी जो ज़रूरत है अभी, है ना, जिस चीज़ की अभी ज़रूरत है, हमारी जो मांगे हैं वो पूरी करनी चाहिए, अगर उसको अंदर नज़रअंदाज कर दे रहा है, and to underestimate the determination of the Negro, जो हमारा दृढ़ निश्चय जो है, है ना, उसको अगर वो अंडर एस्टिमेट कर रहा है तो it will be fatal for the nation, ये देश के लिए एक तरीके से भयावह स्थिति पैदा कर देगा, ये जान लीजिए आप, है ना। This sweltering summer of the Negroes legitimate discontent will not pass until there is an invigorating autumn of freedom and equality. वो कहते हैं कि देखिए भाई, जो ये स्वेल्टरिंग समर है, है ना, जो ये उमस भरी गर्मी है, किसकी, यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये ज़रूरी नहीं कि, अ, सीजन्स की बात की जा रही है, बस ये बताना चाह रहे हैं रिलेट करके कि जो निग्रो का, निग्रो, निग्रो जो लोग हैं उनकी जो ये लेजिटिमेट यानी कि जो वैध, जो कानूनी रूप से जो उनकी मांगे हैं, और डिसकंटेंट मतलब निराशा, तो उसको, सॉरी असंतुष्ट, है ना, तो निग्रो लोगों की जो लेजिटिमेट है यानी कि जो वैध मांगे हैं उससे वो असंतुष्ट हो रहे हैं, जाहिर सी बात है। This sweltering समर यानी कि जो उमस भरी, जो गर्मी भरी पड़ी है, इस चीज़ को लेकर, उनके वैध, अ, मांगों को लेकर, will not pass until, ये मतलब ये तब तक नहीं रुकेगी, there is an invigorating, है ना, invigorating autumn of freedom of equality, मतलब जब तक समानता हमें नहीं मिलेगी तब तक ये लोग चुप नहीं बैठने वाले। कुल मिला के बात यही कह रहे जा रहे हैं। मतलब इक्वलिटी का जब तक आप अस, ये क्या कहते हैं, पुष्टिकारक कोई <laughs> ऑटम यानी कि वसंत ऋतु नहीं आता है, हेमंत नहीं आता है, तब तक ये चुप नहीं बैठेंगे, मतलब तब तक ये गर्मी शांत नहीं होगी। आगे देखिए, 1963 is not an end, यानी कि जिस साल में वो बात कर रहे हैं उसी की बात कर रहे हैं, 1963 की बात कर रहे हैं। It is not an end, ये अंत नहीं है, बट अ बिगिनिंग, ये तो शुरुआत है भाई। Those who hope that the Negro needed to blow off steam and will now be content will have a rude awakening if the nation returns to a business as usual, to business as usual. मतलब वो कह रहे हैं ब्लो ऑफ स्टीम मतलब भाप की तरह उड़ जाना, कंटेंट मतलब संतुष्ट, अवेकनिंग मतलब जाग जाना, है ना। तो अब ये कहना क्या चाहते हैं वो बताता हूँ आपको। तो वो कहना चाह रहे हैं कि अगर ये जो देश है अपने एज यूजुअल जो बिजनेस चल रहा है वहाँ पे, जो भी चीज़ें चल रही हैं, अगर वो उस पर रिटर्न हो जाता है बिना हमारी बातों को ध्यान में रखे, यानी हमारी बातों को अगर नज़रअंदाज करके वो अपने एज यूजुअल जो बिजनेस चल रहा है उस पर अगर रिटर्न हो गया, है ना, और ऐसा लोग आशा करते हैं जो लोग कि हमारे जो निगरों की नीडेड हैं, निगरो लोगों की जो ज़रूरतें हैं, अगर वो भाप बनकर उड़ जाएंगे और वो संतुष्ट हो जाएंगे इस बात को, वो लोग जाग जाओ, क्योंकि ऐसा नहीं होने वाला है, है ना। Negro is grated his citizenship right. Negro जो है वो ग्रेट का मतलब होता है रगड़ना या फिर घसीटना। तो वो कह रहे हैं कि निग्रो लोगों का सिटीजनशिप राइट जो है, है ना, नागरिक अधिकार जो है, उसको घसीटा गया है, उसको कहाँ मतलब तवज्जो कहाँ दी गई है, हमें तो डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ रहा है, है ना, भेदभाव का। The whirlwinds of revolt will continue to shake the foundation of our nation until the bright day of justice emerges. मतलब जब तक जस्टिस यानी कि न्याय का सूरज उदय नहीं होगा तब तक ये जो चक्रवात है, वर्लविंड्स मतलब चक्रवात काइंड ऑफ कह सकते हैं, तो ये जो विद्रोह का जो चक्रवात है वो हमेशा फाउंडेशन यानी जो नींव है देश की, उस नींव को वो हिलाते रहेगा, ये ऐसा कहते हैं। ठीक है, फिफ्थ पैराग्राफ पे आते हैं और वो क्या कहते हैं वो देख लेते हैं। But there is something that I must say to my people who stand on the warm threshold which leads into the palace of justice. यानी कि आ, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा अपने लोगों से जो कि यहाँ पे आ, इस दहलीज पे खड़े हैं, जो कि माना जाता है कि न्याय का पैलेस है, न्याय का महल है, उसकी दहलीज पे जो लोग खड़े हैं जो कि मेरे अपने हैं, उनसे मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि in the process of gaining our rightful place, मतलब इस प्रोसेस में यानी कि अपने अधिकार वाले अधिकारपूर्ण जो हमें चीज़ें मिलने वाली है उस चीज़ तक पहुंचने के दौरान इस प्रोसेस में we must not be guilty of wrongful deeds. Deeds मतलब कार्य और रॉन्गफुल मतलब गलत, मतलब हमें गलत कार्यों का भोगी नहीं बनना है। मतलब अपने अचीवमेंट में, अपने जो गोल को, मकसद को हम कामयाबी के लिए पाने जा रहे हैं, उस चीज़ को अचीव करने में हमें ऐसा कुछ नहीं कर देना है जो कि गलत कार्यों का मतलब कैटेगरी में आए, है ना। तो उसके हमें गिल्टी नहीं होना है, उसका दोषी नहीं बनना है। Let us not seek to satisfy our thirst for freedom by drinking from the cup of bitterness and hatred. एक और अच्छी सी लाइन उन्होंने बोली है कि भाई अपने इस आज़ादी की प्यास को सेटिस्फाई करने के लिए, है ना, इस आज़ादी की प्यास को सेटिस्फाई करने के लिए हमें बिटरनेस यानी कि तीखापन और हेट्रेड, हेट्रेड मतलब घृणा, मतलब ऐसी चीज़ों का कप ऑफ टी बना के नहीं पी लेना है, है ना। मतलब गलत चीज़ों का सहारा नहीं लेना है अपनी चीज़ों को अचीव करने में, बस यही कहना चाह रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं six paragraph. We must forever conduct our struggle on the high plane of dignity and discipline. हमें जो भी हमें अपना स्ट्रगल करना है, हमें अपनी लड़ाई लड़नी है, अपना संघर्ष करना है on the high plane of dignity, यानी कि मान प्रतिष्ठा और अनुशासन के मतलब सरफेस पे आके करना है। यही चीज़ें रखनी चाहिए हमें अपने साथ। We must not allow our creative protest, है ना, to degenerate into physical violence. हमें ऐसा कुछ नहीं करना है भाई, हमारा जो ये क्रिएटिव प्रोटेस्ट है जिसमें हम अहिंसा का साथ नहीं ले रहे हैं, तो इसको फिजिकल वायलेंस में तब्दील नहीं करना भाई, है ना। Again and again we must rise to the majestic heights of meeting physical force with soul force. मतलब हमें अपने सोल फोर्स, सोर्स मतलब आत्मा और मतलब फोर्स मतलब बल, ये जो आत्मबल से हम लोग जुड़ रहे हैं, है ना, हमें अगेन एंड अगेन हमें अपने मैजेस्टिक हाइट तक पहुंचना है ऑफ मीटिंग फिजिकल फोर्स, ताकि हम ये फिजिकल भौतिक रूप से जो हम जुड़ पा रहे हैं, हम अपना बल लगा रहे हैं, वो जुड़ पाएँ, लेकिन आ, अपने दिल से करना है ये सारी चीज़ें। हमें अपने हाइट तक पहुंचने के लिए, यहाँ तक मैजेस्टिक हाइट तक, यानी कि उच्च स्थान तक पहुंचने के लिए आत्मिक शक्ति, सोल फोर्स को हम ये भी कह सकते हैं, आत्मिक शक्ति तक हमें उठना होगा। आगे देखिए, the marvellous new militancy which has engulfed the Negro community must, है ना, not lead us to distrust all white people, है ना। देखिए मार्वेलस मतलब बहुत अच्छा होता है, है ना। न्यू मिलिटेंसी, मिलिटेंसी मतलब उत्सुकता, ये जो उत्सुकता हमारे अंदर भरी हुई है ना, which has engulfed the Negro community, जो कि पूरे निग्रो कम्युनिटी को आगोश में लिए हुए है, है ना, मस्ट नॉट लीड अस, ये हमें इस तरीके से इस डायरेक्शन में नहीं ले जाए, लीड मतलब नेतृत्व ना करे ऐसा कि डिस्ट्रस्ट ऑल वाइट पीपल, हमें हर लोगों, हर वाइट लोगों को, आ, हर लोग वाइट लोगों पे डिस्ट्रस्ट नहीं करना है, मतलब ऐसा नहीं करना है कि उन पे भरोसा हमारा उठ जाए, हम उन सब पे भरोसा नहीं कर सकते, लेकिन कुछ लोगों पे हमें भरोसा करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ लोग जो हैं वाइट लोगों में से वो हमारे साथ खड़े हैं। देखिए आगे लिख रहा है, for many of our white people, for many of our white brothers as evidence by their presence here today, आज भी वो लोग बगल में हमारे खड़े हैं तो अपना प्रेजेंस मौजूदगी जाहिर कर रहे हैं। हैव कम टू रियलाइज, ये यहाँ आए हैं ताकि हमें रियलाइज हो सके that their destiny is tied up with our destiny, उनकी भी जो डेस्टिनी यानी जो उनका गंतव्य है, उनका जो अचीवमेंट वाला गोल है, वो हमारे भी गोल के साथ टाइड अप है, बंधा हुआ है। And their freedom is inextricably bound to our freedom, यानी कि उनकी भी आज़ादी है ना, बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीके से हमारे साथ ही जुड़ा हुआ है। We can not walk alone. और जाहिर सी बात है, हम अकेले तो आगे नहीं ना बढ़ सकते, तो इसीलिए हमें सब पे डिस्ट्रस्ट नहीं करना है ना। चलिए आगे देखिए, सेवेंथ पैराग्राफ क्या है। And as we walk we make the pledge that we shall always march ahead. और ये भी कहते हैं जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, है ना, we make the pledge that we shall always march, हम ये एक प्रण लेके चलेंगे, हम एक प्रतिज्ञा लेते हैं कि हम लोग ऑलवेज आगे आगे चलते रहेंगे, सदा आगे बढ़ते रहेंगे। We can not turn back, हम पीछे नहीं मुड़ सकते, है ना। There are those who are asking the devotees of civil rights. और भी लोग हैं जो कि इस सिविल राइट के डिवोटीज, जो कि हम हैं, है ना, नागरिक अधिकार के जो डिवोटीज, हम भक्त हैं एक तरीके से, हम लोगों से लोग पूछते हैं when will you be satisfied, कि आप लोग कब सेटिस्फाइड होगे भाई। ऐसे भी लोग मिलेंगे हमें रास्ते में, तो हमें पीछे मुड़ना नहीं है। We can never be satisfied as long as our body is heavy with the fatigue of travel. Fatigue मतलब थकान, यानी कि हम तब तक नहीं सेटिस्फाइड होंगे जब तक हमारा शरीर जो है ट्रैवल कर कर के थकान से हैवी ना हो जाए। Can not gain lodging in the motels of the highways and the hotels of the cities. और तब तक नहीं मानेंगे जब तक हमें भी एक अधिकार ना मिले कि हमें भी हाईवे के क्रॉस जो घर होते हैं, बड़े-बड़े होटल्स मोटल्स होते हैं, उनमें शहरों में हमें भी आवास ना मिलने लगे, तब तक हम थकेंगे नहीं। We can not be satisfied as long as the Negro's basic mobility is from a smaller ghetto to a larger one. Ghetto का मतलब होता है झुग्गी झोपड़ी। तो वो ये भी बोलते हैं हम तब तक सेटिस्फाइड नहीं होंगे जब तक निग्रो लोगों को बेसिक मोबिलिटी, यानी कि मोबिलिटी मतलब घूमना फिरना, तो उनको तब तक छोटे-छोटे कस्बों से लेकर बड़े बड़े घरों में तब तक उनको निवास नहीं मिलेगा, तब तक हम सेटिस्फाइड नहीं होंगे। We can never be satisfied as long as a Negro in Mississippi can not vote. मतलब जब तक मिसिसिपी में जगह के नाम है, तो मिसिसिपी में निग्रो लोगों को जब तक वोट देने का अधिकार नहीं मिलेगा तब तक हम सेटिस्फाइड नहीं हो सकते हैं, है ना। And a Negro in New York, मतलब निग्रो जो लोग न्यूयॉर्क में रहते हैं, believes he has nothing for which to vote. मतलब वही बात है, मिसिसिपी और न्यूयॉर्क में लोगों को भी वोट देने का अधिकार नहीं है जो कि मिलना चाहिए, और जब तक नहीं मिलेगा तब तक हम सेटिस्फाइड नहीं होंगे। फिर है कि no no we are not satisfied and we will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. तो ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं भाई, हम तब तक सेटिस्फाइड नहीं होंगे जब तक न्याय जो है, जस्टिस जो है, पानी की भांति ना बहने लगे और सदाचार जो है, राइटियसनेस यानी कि सदाचार जो है, एक प्रबल धारा की तरह, माइटी स्ट्रीम की तरह ना बहने लगे, तब तक हम संतुष्ट नहीं होंगे। चैप्टर जो पैराग्राफ एट है उसको हम देख लेते हैं अब। I am not unmindful that some of you have come here out of great trials and tribulation. अब वो फिर से एक अलग मायने में बोलना चाहते हैं, फिर से अब इस चीज़ पे चोट कर रहे हैं, बता रहे हैं कि देखिए भाई, मैं इतने देर से स्पीच दे रहा हूँ लेकिन इस चीज़ से मैं बिल्कुल अवगत हूँ, है ना। I am not unmindful, मैं ये नहीं भूल रहा हूँ, ये नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो आए हुए हैं of great trials and tribulation. Tribulation का मतलब होता है कष्ट।
जो लोग बहुत सारी प्रताड़नाएं झेल कर, बहुत सारे कष्ट झेल कर यहाँ पर आए हुए हैं, उनको मैं नज़रअंदाज नहीं कर रहा हूँ। Some of you have come fresh from narrow cells. बहुत लोग तो इसमें यहाँ पर ऐसे लोग हैं जो कि काल कोठरी से उठकर यहाँ पर आ रहे हैं, है ना। Some of you have come from areas where your quest for freedom left you battered by the storms of persecutions, है ना, persecutions and staggered by the winds of police brutality. Brutality मतलब बर्बरता होती है, बैटर्ड है ना, तो बैटर्ड का मतलब होता है मार को झेलना, है ना। परसिक्यूशंस मतलब अत्याचार, एंड स्टैगर्ड मतलब लड़खड़ाना। कहने का मतलब है कि मैं इन लोगों को भी नहीं नज़रअंदाज कर रहा हूँ कि यहाँ पे जो लोग मौजूद हैं, कुछ लोग ऐसी जगहों से आए हैं जो आज़ादी के लिए, है ना, आज़ादी की चाह के लिए उन्होंने मार खाई है, है ना, पुलिस के प्रताड़नाएँ झेली है, बर्बरता झेली है, परसिक्यूशंस यानी कि बहुत सारे अत्याचार झेले हैं, है ना, लड़खड़ाते हुए जो कर यहाँ पर आए हैं, उन लोगों को मैं नज़रअंदाज नहीं कर रहा हूँ। You have been the veterans of creative suffering, है ना। वेटरन का मतलब सैनिक होता है, तो आप लोग जो है ना एक रचनात्मक कष्टों के पुराने सैनिक हैं, ऐसा वो बोलते हैं। Continue to work with the faith that unearned suffering is redemptive. Redemptive का मतलब होता है मुक्तिप्रद, यानी कि लिबरेट, आज़ादी मिलने वाले वाला। तो वो कहते हैं continue to work with the faith, आप इसी तरीके से, है ना, इसी विश्वास से काम करते रहो कि मुफ्त का कष्ट मुक्तिप्रद होता है, है ना। चलिए आगे देखते हैं और क्या कहा उन्होंने। नाइन्थ पैराग्राफ है, go back to Mississippi, go back to Alabama, go back to Georgia, go back to Louisiana, है ना, go back to the slums and ghettos of our northern cities, knowing that somehow the situation can and will be changed. वो कहते हैं चलो भाई जितने लोग भी आए हैं सबका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और सबके कष्टों को मैं नज़रअंदाज नहीं कर रहा हूँ, ध्यान में रख रहा हूँ। और ये कह रहा हूँ कि चलो भाई आप मिसिसिपी से आए हो वहाँ चले जाओ, अलबामा से आए हो वहाँ चले जाओ, फिर से मतलब वापस चले जाओ, जॉर्जिया से आए हो ठीक है आप फिर से अपने घर चले जाओ, लुसिनिया से आए हो वहाँ चले जाओ, अपने झुग्गी झोपड़ी वाले घरों से आए हो नॉर्दर्न सिटीज़ के वहाँ चले जाओ। ये जानते हुए कि समहाउ कैसे न कैसे जैसे न तैसे ये सिचुएशन चेंज होगा। Let us not wallow in the valley of despair. वो कहते हैं कि हमें निराशा की घाटी में करवटें नहीं बदलना, आप चले जाओ अपनी जगह। आगे टेंथ पैराग्राफ में कहते हैं आई से टू you today, मैं आज आप लोगों से कहता हूँ my friends, that in spite of the difficulties and frustration of the moment I still have a dream. मतलब इतनी सारी, इन स्पाइट ऑफ मतलब के बदले में इतनी सारी परेशानियाँ और फ्रस्ट्रेशन, होता है ना कि कितनी सारी विफलताएं, इतनी सारी कठिनाइयों के बावजूद ऐसे पलों, ऐसे पल में भी i have a dream, मेरे पास अभी भी एक ड्रीम है। क्या ड्रीम है भाई? It is a dream deeply rooted in the American dream. और ये एक ऐसा ड्रीम है जो अमेरिकी सपनों की जड़ों में गहराता जा रहा है, है ना। मतलब कुल मिला के ये कहना चाहते हैं इस सपने की जड़ें जो है ना अमेरिकी सपने में गहरा गई हैं। I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. मतलब इनका सपना है कि किसी दिन यह राष्ट्र जो है जाग उठेगा और अपने सही सिद्धांतों के सही अर्थ का पालन करेगा। We hold this truth to be self evident that all men are created equal. ये जो सच्चाई है ना वो स्वस्पष्ट है। क्या स्वस्पष्ट है? कि जो सभी मनुष्य हैं वो समान बने हैं, है ना। ट्वेल्थ पैराग्राफ है, I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at a table of brotherhood. मतलब इनका एक और सपना है, है ना, जॉर्जिया की रेड हिल वाले सड़कों पे, है ना, the son of former slaves, यानी कि फॉर्मर स्लेव, यानी फॉर्मर मतलब पहले के, है ना, तो भूतपूर्व भी बोल सकते हैं इसको। तो भूतपूर्व गुलामों के बेटे और भूत, भूतपूर्व गुलाम मालिकों के बेटे, है ना। फॉर्मर का मतलब होता है, अ, भूतपूर्व, यानी कि भूतपूर्व गुलामों के बेटे और भूतपूर्व गुलाम मालिकों के बेटे, वो जो हैं, इनका सपना है कि वो सब जो हैं भाईचारे की मेज पर इकट्ठे बैठ सकेंगे। ये इनका एक सपना है। थर्टीन पैराग्राफ है कि I have a dream that one day even the state of Mississippi, a desert state sweltering with the heat of injustice and oppression, है ना, will be transformed into an oasis of freedom and justice. उनका ये भी एक सपना है कि मिसिसिपी जो कि एक राज्य, मिसिसिपी का जो राज्य है, है ना, जो मरु राज्य है, यानी कि, अ, डेजर्ट स्टेट है, जहाँ पर अन्याय और दमन की गर्मी है, है ना, वह एक दिन स्वतंत्रता और न्याय के मरुद्यान में बदल जाएगा। उनका ये भी एक सपना है। I have a dream that my four children will one day live in a nation where they will not, हाँ, where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. उनका ये भी सपना है, जो उनके चार बच्चे हैं ना, है ना, तो मेरे, इनका सपना है कि एक दिन मेरे चार बेटे ऐसे देश में रहेंगे जहाँ पर उनकी, उनकी जो परख है, उन, उनकी त्वचा के रंग से नहीं बल्कि उनके चरित्र के गुणों से होनी चाहिए, है ना। आगे देखिए फिर से i have a dream today, फिर से वो बोलते हैं मेरा आज एक सपना है, है ना, कि I have a dream that one day the state of Alabama, whose governor's lips are presently dripping with the words of interposition and nullification, will be transformed into a situation where little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and white girls and work together as sisters and brothers.
तो यहाँ पे होता है ड्रिपिंग मतलब टपकना, इंटरपोजिशन मतलब हस्तक्षेप, एंड नलिफिकेशन यानी कि व्यर्थक, सेटिंग असाइड, साइड में रखना, है ना। तो वो कहते हैं कि मेरा एक सपना है कि एक दिन, है ना, स्टेट ऑफ अल्बामा जो है, उस जिसके गवर्नर के होठ, है ना, यानी कि यहाँ के जो गवर्नर हैं उनके जो होठ हैं, जो कि उनके होठों से जो शब्द टपक रहे हैं, किस चीज़ के, हस्तक्षेप और व्यर्थन के जो होठ से जो शब्द टपक रहे हैं, will be transform, वो बदलेंगे ज़रूर, उसकी परिस्थिति ज़रूर बदलेगी। वेयर एक परिस्थिति आएगी जहाँ पर, है ना, कि छोटे काले लड़के और जो काली लड़कियाँ हैं, छोटे श्वेत लड़के यानी कि सफ़ेद लड़कों और श्वेत लड़कियाँ हैं, उनके हाथ पकड़कर बहन भाइयों की भांति इकट्ठे चल सकेंगे। ये इनका सपना है। फिर से बात वही आती है कि इनका कुल मिला के एक सपना है कि यूनिटी आए देश में, है ना, भेदभाव समाप्त हो जाए और सब एकजुट होकर रहें। फिर से बोलते हैं I have a dream today, मेरा एक सपना है आज। I have a dream that one day every valley shall be exalted, है ना। इनका एक सपना है कि यहाँ की प्रत्येक घाटी ऊपर उठ जाएगी। Every hill and mountain shall be made low, है ना, हर पहाड़ी व पर्वत नीचे कर दिए जाएंगे। The rough places will be made plain, है ना, जो उबड़ खाबड़ स्थान है वो समतल बना दिए जाएंगे। And the crooked places will be made straight, और जो टेढ़ी मेढ़ी जगह हैं उसको सीधी कर दी जाएंगी। And the glory of the Lord shall be revealed, और जो ईश्वर की महिमा, महिमा है वो प्रकट होगी। And all flesh shall see it together, और जो जितने भी प्राणी हैं इसे मिलकर देखेंगे। फ्लैश का मतलब मांस होता है, लेकिन यहाँ पे इंसानों के लिए ये वर्ड यूज़ किया गया है। तो हर एक प्राणी जो है इस सब चीज़ों को देखेगा, ये इनका सपना है। आगे देखते हैं वो क्या कहते हैं। This is our hope, ये हमारी आशा है। This is the faith with which I return to the south, मतलब इसी विश्वास के साथ मैं दक्षिण की ओर लौटता हूँ। With this faith we will be able to hew out of the mountain of despair a stone of hope. वो कहते हैं कि इसी विश्वास के साथ हम निराशा के पहाड़ में से भी आशा का पत्थर चीर सकेंगे। With this faith we will be able to transform the jangling discords of our nation into a beautiful symphony of brotherhood. वो ये भी कहते हैं कि इसी विश्वास के साथ हम अपने राष्ट्र की खड़खड़ाती कलह को भाईचारे की सुंदरता, है ना, भाईचारे की सुंदर स्वर संगीत में परिवर्तन परिवर्तित कर सकते हैं, right. With this faith we will be able to work together, to pray together, to struggle together, to go to jail together, to stand up for freedom together, knowing that we will be free one day. मतलब इसी विश्वास के साथ हम मिलकर काम कर सकेंगे, मिलकर प्रार्थना कर सकेंगे, मिलकर संघर्ष कर सकेंगे, है ना।
कहाँ गया, हम मिलकर संघर्ष कर सकेंगे, हम मिलकर जेल जा सकेंगे, स्वतंत्रता के लिए इकट्ठे खड़े हो सकेंगे, यह जानकर कि एक दिन हम स्वतंत्र होंगे। ठीक है, आगे बोलते हैं this will be the day when all of God's children will be able to sing with a new meaning. मतलब और यह वह दिन होगा जब ईश्वर के सब बच्चे, है ना, एक नए अर्थ के साथ गाना गा सकेंगे या फिर गा सकेंगे। My country 'tis of thee sweet land of liberty of thee I sing. मतलब मेरे देश, स्वतंत्रता के प्यारे देश, आपका मैं गुणगान करता हूँ। Land where my fathers died, यह वह देश है जहाँ मेरे पूर्वज मरे। Land of the pilgrims pride, यात्रियों के गर्व का देश है ये। From every mountain side let freedom ring, प्रत्येक पर्वत की ढलानों से स्वतंत्रता के गीत पूजे, ऐसा उनका कहना है। आगे है 21 कि and if America is to be a great nation this must come true. यदि अमेरिका को महान राष्ट्र बनना है तो यह पूरा होना ही चाहिए। So let freedom ring from the prodigious hill tops of New Hampshire, Hampshire. Prodigious मतलब होता है विशाल, है ना। तो so let freedom ring from the prodigious hill tops of New Hampshire. तो ये कहते हैं कि, कि ये जो न्यूयॉर्क के विशाल पर्वतों हैं, पर्वत है ना, उनसे स्वतंत्रता की गूंज उठे। Let freedom ring from the mighty mountains of New York, और सॉरी मतलब न्यू हैम्पशायर, न्यू यॉर्क, इन सब के जो पर्वत चोटियां हैं उनकी ऊंचाइयों से भी स्वतंत्रता की गूंज उठे, है ना। Let freedom ring from the heightening Alleghenies of Pennsylvania, तो स्वतंत्रता जो है पेंसिल्वेनिया की एलेगनीज ऊंचाइयों से भी स्वतंत्रता की गूंज उठे, है ना। आगे कहते हैं let freedom ring from the snow capped Rockies of Colorado, है ना। वो ये भी कहते हैं स्वतंत्रता जो है कैलिफोर्निया के रॉकीज पर्वतों से, है ना, ढकी चोटियों से भी गूंज उठे। ठीक है, फिर कहते हैं कि let freedom ring from the curvaceous peak of California. ठीक है, मतलब इनका यही कहना है कि हर जगह से, चारों दिशाओं से, पहाड़ों की चोटियों से, हर जगह से आज़ादी की गूंज उठते रहे। बट नॉट ओनली दैट, है ना, परंतु न केवल इतना, let freedom ring from the stone mountain of Georgia. देखो अभी और भी बाकी है इनका, जॉर्जिया के स्टोन पर्वतों से भी फ्रीडम की गूंज उठ-, उठती रहे। Let freedom ring from Lookout mountain of Tennessee, Tennessee के भी पर्वतों से गूंज उठे, है ना, आज़ादी के लिए। Let freedom ring from every hill and every molehill of Mississippi, from every mountain side let freedom ring. हर जगह से गूंज उठती रहे इसकी। लास्ट पैराग्राफ कहते हैं वो, when we let freedom ring, मतलब जब हम स्वतंत्रता को ऐसे गुजा दिया, है ना, हमने गुजा दिया, when we let it ring from every village and every hamlet, hamlet का मतलब खेड़ा, छोटे छोटे गांव जो होते हैं उनको हैमलेट बोलते हैं। तो अगर हमने ऐसा हर जगहों से फ्रीडम की गूंज उठा दी, है ना, अगर हमने आ, हर छोटे छोटे गांव से भी ये गूंज उठा दी, from every state and every city, हर राज्य और हर नगर से ऐसा गुजा दिया, we will be able to speed up that day when all of God's children, है ना, तो हम उस दिन को जल्दी से ले आएंगे जब ईश्वर के बच्चे, black man and white man, काले हो या श्वेत हो, यानी कि वो सफ़ेद हो, ज्यूज एंड जेंटाइल्स, यहूदी हो या फिर जेंटाइल हो, प्रोटेस्टेंट हो या फिर कैथोलिक्स हो, है ना, will be able to join hands and sing it, sing in the words of the old Negro spiritual, और वो सब हाथ मिला सकेंगे, पुराने निग्रो भजन को गा सकेंगे, free at last, free at last, thank God almighty, we are free at last, यानी कि सब लोग ये गा सकेंगे, अंततः हम सब स्वतंत्र हुए, अंततः हम स्वतंत्र हुए, सर्वशक्तिमान ईश्वर का धन्यवाद कि हम अंत में स्वतंत्र हुए। तो इसी वाणियों के साथ वो विराम लेते हैं, इस स्पीच को ख़त्म करते हैं और मैं भी विराम लेता हूँ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो तब तक के लिए stay home, stay safe. Thank you, thank you so much.